Good morning children and welcome to online classes. Hope you all are fine and taking care of self. Now children, today I am explain the chapter 1 of class 3. So this is chapter 1. Last time ma'am आप लोगों को क्वेश्चन बताई थी वन टू थ्री फोर। आज मैम आपको बताएंगी क्वेश्चन नंबर फाइव से। Okay, question number five, put the correct sign और is equal to in the box. अब क्या करेंगे, हम मैथ्स की कॉपी लेंगे। मैथ्स की कॉपी लेने के बाद हम सीरियल वाइज चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। फोर के बाद क्वेश्चन नंबर फाइव आप उतारेंगे, पुट the correct sign और is equal to in the box. अब ए, अब इन दोनों डिजिट में करना क्या है, जो बड़ा डिजिट है हम लोग साइन को उस साइड मूव कर देंगे। फिफ्टीन और ट्वेंटी थ्री में सबसे बड़ा डिजिट कौन सा बेटा, ट्वेंटी थ्री। अब मैम इसको ऐसे साइन दी, ठीक है। नेक्स्ट है थर्टी सेवन और एटीन। थर्टी सेवन और एटीन में सबसे बड़ा डिजिट है थर्टी सेवन। अब साइन को इस साइड मूव करना है। अब नाइन है और सिक्सटीन, नाइन और सिक्सटीन में बड़ा डिजिट कौन सा है, सिक्सटीन। सिक्सटीन के साइड मूव कर दी। One forty three and one forty, अब इन दोनों में से सबसे बड़ा डिजिट कौन सा है, वन फोर्टी थ्री। अब साइन इस साइड हम मूव करेंगे। ओके, अब क्या है कि जैसे बुक में क्वेश्चन कम है तो मैम आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन दे रही हैं और एक्स्ट्रा क्वेश्चन बता रही हैं, वैसे ही आपको कॉपी में भी करना है। अब ये दोनों देखिए, दोनों डिजिट सेम है, ninety seven and ninety seven. अब दोनों जब सेम होगा तो हम यहाँ पे क्या यूज़ करेंगे, is equal to. Is equal to का साइन होगा क्योंकि ये दोनों सेम है इसलिए is equal to. Question number F में दोनों में से सबसे बड़ा डिजिट कौन सा है, seventy five, two hundred, two hundred sixteen. अब इन दोनों में से सबसे बड़ा है टू हंड्रेड सिक्सटीन, साइन को हम उस साइड मूव कर देंगे। जी फिफ्टीन और ट्वेंटी फोर, अब इन दोनों में से सबसे बड़ा डिजिट कौन सा है, ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर के साइड में मूव कर देंगे। एच ट्वेंटी फोर और थर्टी फोर में से सबसे बड़ा डिजिट कौन सा है, थर्टी फोर। अब थर्टी फोर की तरफ मूव कर दिए। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपका, राइट इन एक्सपेंडेड फॉर्म। अब एक्सपेंडेड फॉर्म है, इसमें दो क्वेश्चन दिया हुआ है, ए और बी। मैम आपको इससे एक्स्ट्रा क्वेश्चन दे रही हैं ताकि आपके लिए भी इजी हो। Okay, question number six, write in expanded form. Five hundred and thirty eight. अब क्या करेंगे, ये जो फर्स्ट डिजिट है फाइव, फाइव को हम लिखेंगे यहाँ पे इस बॉक्स में। अब कितना डिजिट बच रहा है बेटा, दो, तो इन दोनों की जगह पे हम यहाँ पे डबल ज़ीरो लगाएंगे। ओके, अब नेक्स्ट डिजिट क्या है? थ्री। थ्री को हम इस बॉक्स में लिखेंगे। थ्री के बाद कितना डिजिट बच रहा है बेटा? एक। तो इसमें हम एक ज़ीरो लगाएंगे। अब लास्ट बॉक्स में क्या लिखेंगे? एट। एट के बाद कोई डिजिट नहीं बच रहा है, इसलिए ये सिंगल एट ही होगा। ओके, अब क्या है? Nine hundred and six. Nine hundred six में क्या करेंगे? नाइन को हम लिखेंगे। अब कितना डिजिट बच रहा है? दो। तो हम यहाँ पे दो ज़ीरो लगाएंगे। ओके, नेक्स्ट क्या है? ज़ीरो। तो ज़ीरो में कोई डिजिट नहीं होगा। ओके, अब यहाँ सिक्स, डायरेक्ट यहाँ पे सिक्स हो जाएगा, नाइन हंड्रेड एंड सिक्स। अब है question number three, four hundred and forty four. अब क्या करेंगे? फोर को लिखेंगे। फोर के बाद कितना डिजिट बच रहा है? दो। तो दो डिजिट हम लगाएंगे, दो ज़ीरो। ओके, नेक्स्ट है फोर। फोर यहाँ लिखेंगे, उसके बाद कितना डिजिट बचता है? एक। तो यहाँ पे हम फोर्टी लिखेंगे। ओके, नेक्स्ट लास्ट बचता है फोर। ये सिंगल फोर है, हम यहाँ फोर लिख दिए। ऐसे कहते हैं expanded form. One hundred and twenty three. अब क्या करेंगे? वन यहाँ लिखेंगे, उसके बाद दो ज़ीरो बैठाएंगे, वन टू। अब क्या लिखेंगे? टू। टू के बाद कितना डिजिट बच रहा है बेटा? एक। तो हम यहाँ पर ज़ीरो लगाएंगे। अब लिखेंगे लास्ट थ्री, ये सिंगल बच गया। Okay, five hundred and thirty six. अब क्या करेंगे? फाइव को लिखेंगे, उसके बाद दो डिजिट है तो दो डिजिट को हम क्या करेंगे? डबल ज़ीरो लगाएंगे। उसके बाद लिखेंगे थ्री। तो थ्री के बाद कितना डिजिट बच रहा है? एक, एक डिजिट। ओके, लास्ट बचता है सिक्स, वो single. Okay, question number seven, write the number that comes before, after and between. अब आज मैम आपको समझाएंगे कि बिफोर किसे कहते हैं, आफ्टर किसे कहते हैं एंड बिटवीन किसे कहते हैं। ठीक है, बिफोर मीन्स होता है पहले, जो पहले आता है। आफ्टर मीन्स बाद में, जो बाद में आता है, एंड बिटवीन जो बीच का होता है। जैसे एग्जाम्पल है थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन, तो थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन से पहले क्या आएगा? थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन से पहले क्या आएगा? थ्री हंड्रेड नाइन्टी एट। ओके, अब एट हंड्रेड सेवेंटी के बाद क्या आएगा? Eight hundred and seventy one. अब ऐसे आपको सीरियल वाइज कंप्लीट करना है। फोर हंड्रेड सेवेंटी वन के बाद four hundred seventy two and four hundred seventy three, ऐसे आपको कंप्लीट करना है children. Okay children, thank you, have a good day.